घर में तैयार करें केमिकल से पाक डाई, हेयर डाई, जो कि आपके बालों को आहिस्ता आहिस्ता कुछ ही दिनों में आपके किचन में मौजूद चंद चीज़ें जैसे कि सरसों का तेल, चाय की पत्ती, कॉफ़ी और हल्दी के इस्तेमाल से हम तैयार करने लगे हैं घर में बग़ैर केमिकल के हेयर डाई। जी ये हेयर डाई तैयार होगा सरसों का तेल से, लेकिन उसके लिए शर्त है कि आपने एक तवा यूज़ करना है जो कि आयरन का हो। लोहे का तवा बहुत बेहतरीन रहेगा। नहीं आपने तवा यूज़ कर सकते तो आप कोई भी कढ़ाई भी लोहे की इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों के तेल को आपने गरम गरम तब तवे पे डालना है तो उसको हल्का सा गर्म होने दें। जैसे ही वो हल्का हल्का सा गर्म होने लगेगा तब जाके आपने हल्दी डालनी है, क्योंकि हमने इन तमाम चीज़ों को जलाना नहीं है, हमने इसको हल्का हल्का सा पकाना है। हल्दी डालते ही आप देख रहे हैं कि इसका किस तरह से रंग बदल गया है। आप इसे मज़ीद पकाते जाएं यहाँ तक कि डार्क ब्राउन, गहरा ब्राउन कलर हल्दी का हो जाए। हल्दी का इस्तेमाल बरसों से, सदियों से चलता आ रहा है बालों के लिए। और अगर हम इसमें कॉफ़ी पाउडर डाल देंगे, क्योंकि कॉफ़ी पाउडर एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है, नेचुरल प्रोडक्ट है, जो कि बालों को डार्क रेडिश ब्राउन कलर देने में बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन प्रूफ हुआ है, क्योंकि ये एक हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक वे है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक तरीका है जिसके ज़रिए हम आपको डाई तैयार करना बता रहे हैं। ये जो डाई रेडी होगा ये एकदम जेट ब्लैक कलर नहीं करेगा आपके बालों में। आप देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हल्दी का रंग भी डार्क ब्राउन हो गया है और चाय की पत्ती अब इसमें डलेगी। चाय की पत्ती के तो क्या ही कमालात हैं, इसको आप अलग से भी शैम्पू में डालें। मेरे एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी जिसमें चाय की पत्ती और शैम्पू का यूज़ बाकायदा बताया गया है कि बालों के लिए कितना मुफीद है। तो जी यहाँ पे आप देखें कि रेडी हो गया है हमारा मटेरियल, तकरीबन गाढ़ा हो गया है, ठीक हो गया है। जब आप ये स्टेज आ जाएगी जब आपको लगे ये तमाम का तमाम मिक्सर जो है वो ठीक होता जा रहा है और एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का डार्क ब्राउन कलर आ गया है। ये ब्लैक ब्राउन कलर अभी नहीं आएगा क्योंकि आयरन में हम इसको पका रहे हैं। आयरन में यानी लोहे के बर्तन में जब कोई भी चीज़ पकाई जाती है तो थोड़ी देर के बाद वो डार्क कलर की हो जाती है। इसीलिए जब कभी भी आप हेयर से डाई से रिलेटेड कोई भी चीज़ रेडी करें तो आपने उसे लोहे के बर्तन में ही रेडी करना है। तो ये ऑयल हमारा, ये मिक्सचर हमारा तकरीबन तकरीबन रेडी है। इतना ही पतला रखना है आपने, इससे ज़्यादा आपने इसको पतला नहीं करना, ना ही, और आप थोड़ा सा थिक भी इतना ही रखिएगा। तो ये जो स्टेज है इसमें हमने बस इसको ठंडा करना है कुछ देर के लिए और हमारा ये ऑलरेडी है। हम इसको अपने बालों पे लगाएंगे। एक चीज़ मैं बताई चलती हूँ कि ये जो रेमेडीज़ होती हैं, ये जो ऑर्गेनिक तरीके से हम घरों में तैयार करते हैं, ये स्लो थोड़ा सा प्रोसेस ज़रूर करती हैं। इसके लिए बहुत ज़रूरी है, पहले बता दूँ मैं आपको कि इसको कवर कर देना है तकरीबन दो से ढाई घंटे, तीन घंटे के लिए भी आप इसे कवर कर सकते हैं, ओवरनाइट भी रख सकते हैं। इससे ये होगा कि ये बहुत ज़्यादा ओरिजिनल कलर अपना छोड़ेगा, निशा से डार्किश ब्लैकिश कलर इसका आ जाएगा। थोड़ी देर के बाद आपने अपना ये मटेरियल है दो ढाई घंटे के बाद आपने इसको निकाल देना है, इसको छान देना है। अच्छा, डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बस थोड़ा सा मसला ये होगा कि बालों में शैम्पू एक से दो दफ़ा करना होगा जी। एकदम देखें बाल जो हैं ब्राउन नहीं हो जाते, थोड़े थोड़े सी जड़ें जो हैं वो लाइट लाइट कलर की हो जाती हैं। मुसलसल इस्तेमाल करते रहें तो आपका कलर बालों में ये आना शुरू हो जाएगा। बाद मैं साथ ही ये चीज़ क्लियर करती जाऊँ कि वन वॉश या वन apply में ये रिज़ल्ट नहीं आएगा, आपको कम से कम इसको हर हफ्ते इस्तेमाल करना होगा। तो इसी तरह से मेरी वीडियो को देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपने ज़रूर ट्राई करना है। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लोगों में शेयर करें and don't forget to subscribe my channel. जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह हाफिज़।